नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HPEXAMAFFAIRS में। आज जो है हम April मंथ के सारे important national and international affairs देखने वाले हैं। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप सभी को पता है Current Affairs कितने इंपॉर्टेंट होते हैं। और इस पीडीएफ में मैंने जो है April मंथ के सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs डाल दिए हैं, लगभग साढ़े तीन सौ के अराउंड Current Affairs है। और एक एक क्वेश्चन में जो है आपके दस दस क्वेश्चन कवर हो रहे हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा कैसे हो रहे हैं। और अगर आपको हमारा जो है करंट अफेयर का कोर्स लेना होगा तो नीचे जो है आपको लिंक मिल जाएगा। हमारे ऐप से जो है सौ रुपये का कोर्स है Current Affairs का, जहाँ पर जनवरी, फरवरी, मार्च, April ऐसे जो है आपके मंथली Current Affairs ऐड हो रहे हैं। और हर एक करंट अफेयर में जो है आपको एक्सप्लेनेशन तक दी गई है। तो किसी को भी अगर वो कोर्स लेना होगा तो नीचे जो है लिंक से वो डायरेक्टली बाय कर सकता है। बाकी क्वेश्चन देखिए कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो है आपके लिए करंट अफेयर के मैं लेके आता हूँ। फर्स्ट देखिए, where did the nineteenth annual meeting of the secretaries of the security council of the Shanghai Cooperation Organisation member states take place. तो शंघाई सहयोग संगठन है यानी शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, उसके सदस्य देशों की सुरक्षा परिषद की सचिवों की जो है उन्नीसवीं वार्षिक बैठक कहाँ हुई। ठीक है, जो secretaries of the security council है शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, उनकी जो है नाइनटीन्थ एनुअल मीटिंग हुई, ये कहाँ पर हुई है? कजाकिस्तान में, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान या तुर्कमेनिस्तान में। तो फर्स्ट राइट आंसर क्या है? फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो है कजाकिस्तान। इस बार जो है चेयरमैनशिप किसके पास है एससीओ की, शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, वो कजाकिस्तान के पास ही है। तो कजाकिस्तान में जो है आपकी ये बैठक हुई है, नाइनटीन्थ एनुअल मीटिंग हुई है secretaries of the security council. तो फर्स्ट राइट आंसर ऑप्शन ए है। अब आप सभी को पता है International ऑर्गेनाइजेशन कितनी इंपॉर्टेंट होती है। एग्जाम में जो है क्वेश्चन आपका डायरेक्टली बन जाता है। जैसे इस बार जो है ये आपकी मीटिंग हुई थी, इसमें इंडिया की जो डेलीगेशन थी उसे लीड किसने किया? अजीत डोभाल ने, जो कि National सिक्योरिटी एडवाइजर है। साथ में आपको एससीओ के बारे में भी पता होना चाहिए। एससीओ क्या है? ये आपकी शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी जो है इस्टेब्लिशमेंट कब हुई? दो हज़ार एक में। हेडक्वार्टर क्या है? बीजिंग चाइना में। सेक्रेटरी जनरल कौन है? जैंग मिंग है। यहाँ पर मेंबर की एंट्रीज कितनी है? Iran, China, India, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan या उज्बेकिस्तान। ठीक है, ये आपकी नौ इसमें मेंबर कंट्रीज है। इंडिया और पाकिस्तान ने कब इसे ज्वाइन किया? दो हज़ार सतारह में। ईरान ने इसे दो हज़ार तेईस में ज्वाइन किया। तो एक करंट अफेयर में जो है आपके दस दस करंट अफेयर कवर हो रहे हैं। तभी मैंने आपको बोला क्वेश्चन के साथ एक्सप्लेनेशन तक दी गई है। अब देखिए यहाँ पर वेन्यू बताया गया है, इंडिया में पिछली बार था, इस बार जो है चेयरमैनशिप किसके पास है? कजाकिस्तान के पास है। तो दो हज़ार चौबीस में जो है कजाकिस्तान में ये मीटिंग हुई है। सेकंड देखिए, the North Atlantic Treaty Organization has celebrated the seventy fifth anniversary of its establishment on April four. Where is the headquarter of NATO? तो नाटो देखिए, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी, इसने जो है अपनी स्थापना के पचहत्तरवीं जो है वार्षिक जो है आपकी मनाई। ठीक है, वार्षिक जो इनकी एनिवर्सरी थी वो इन्होंने मनाई। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है जो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी है इसकी जो है हेडक्वार्टर कहाँ है? आपको हेडक्वार्टर बताना है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का। तो ये सबको पता है कहाँ पर है? ब्रुसेल्स बेल्जियम में। ठीक है, जो नाटो है उसका जो हेडक्वार्टर है वो ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। और इन्होंने पचहत्तरवीं एनिवर्सरी मनाई, यानी पचहत्तर साल जो है कंप्लीट किए इनकी एस्टेब्लिशमेंट को। तो ये कब एस्टेब्लिश हुआ है अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो कब हुआ? नाइनटीन फोर्टी नाइन में जो है ये एस्टेब्लिश हुआ नाटो। इसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है, जैसे हमने पढ़ा। सेक्रेटरी जनरल कौन है? जेंस स्टोल्टनबर्ग है।
मेंबर कंट्री कितनी है? बत्तीस मेंबर्स हैं। अभी पिछले महीने के Current Affairs में अगर आपने पढ़ा होगा तो बत्तीसवीं मेंबर कौन बनी? स्वीडन इसकी जो है बनी है। फिर नीचे कुछ और इंपॉर्टेंट बातें हैं, जैसे नाटो जो है ये क्या है, ये आपका मिलिट्री अलायंस है नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज और यूरोपियन कंट्रीज के बीच में। तो इसमें क्या होता है, अगर एक कंट्री पे आपने हमला किया तो वो मानेंगे कि बत्तीस की बत्तीस, जो अभी टोटल मेंबर्स है बत्तीस है, तो बत्तीस पे बत्तीस में आपने हमला किया और वो सारे मिल के फिर आप पे हमला करेंगे। तो ये नाटो का जो आपका अलायंस है। तभी जो यूक्रेन इसे ज्वाइन कर रहा था तो रशिया ने इसका विरोध किया, बाद में यूक्रेन नहीं मान रहा तो रशिया ने जो है वॉर भी छेड़ दिया, किसके साथ? यूक्रेन के साथ। तो इसमें आपका ये रहता है। थर्ड देखिए, After Chabahar, India has recently gained the rights to operate a second overseas port, Sittwe. It is located in which country? तो चबार के बाद जो है दूसरा पोर्ट के ऊपर जो है राइट आ गया इंडिया के कि हाँ इस पोर्ट को भी जो है इंडिया आपका ऑपरेट करेगा। तो सितवे पोर्ट इसका नाम है, ये पूछा जा रहा है कौन सी कंट्री में, तो श्रीलंका, बांग्लादेश, ओमान या म्यांमार। तो इसका राइट आंसर म्यांमार है। तो सितवे पोर्ट का है म्यांमार में है और इसमें भी जो है सारे राइट्स इंडिया ने हासिल कर लिए इसे ऑपरेट करने के लिए। तो चाइना भी अगर आप देखोगे, चाइना भी काफ़ी सारे पोर्टों को हासिल कर रहा है कि हाँ उसमें राइट्स अपने गेन कर रहा है हंड्रेड परसेंट राइट, ताकि कल को कुछ वॉर हो तो अपनी वॉरशिप है वहाँ पर ला सके। तो उसी को काउंटर करने के लिए जो है इंडिया भी है अब वही पॉलिसी ले रहा है कि हाँ और कंट्रीज में जो पोर्ट्स है उनको जो है हंड्रेड परसेंट स्टेक्स लेने और वहाँ पर जो भी ऑपरेशन हो रहे हैं उन्हें खुद कंट्रोल करना है, बाद में कभी ज़रूरत पड़ेगी तो मिलिट्री जो है अपनी वहाँ पर जो है डिप्लॉय की जा सके। तो ये आपका इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ बता रखी है। फोर्थ देखते हैं, फोर्थ क्या है, the election commission of India has introduced home voting for the elderly and persons with disability for the first time in a Lok Sabha election. Under this voter above dash years of age can choose to vote from home. तो इसमें ये बोल रहा है कि पहली बार जो है लोकसभा इलेक्शन में जो है घर से वोट कर सकते हैं, ठीक है, जो एल्डरली पीपल है, जो बूढ़े लोग हैं, ठीक है, या फिर पर्सन विद डिसेबिलिटी है, उनको कोई डिसेबिलिटी है, तो कितनी एज होनी चाहिए, 85 ईयर्स एज होनी चाहिए, ठीक है, 85 ईयर्स से ऊपर जिसकी एज है वो घर से जो है वोटिंग कर सकता है इस बार लोकसभा इलेक्शन में। तो फोर्थ का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन सी है। और इसमें डिसेबिलिटी का भी बता रखा है कि कितनी परसेंट डिसेबिलिटी होनी चाहिए, फोर्टी परसेंट जो है डिसेबिलिटी होनी चाहिए, तब भी आप जो है घर से वोट कर सकते हो, आपको पोलिंग जो स्टेशन है वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए इलेक्शन कमीशन के बारे में पता होना चाहिए, अभी आपको इलेक्शन का दौर चला हुआ है तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इलेक्शन कमीशन जो है, जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ये क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ठीक है। इसमें एक क्या होता है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और दो जो है आपके यहाँ पर इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, ठीक है। हेडक्वार्टर जो है इसका कहाँ पर है, वो न्यू दिल्ली में है। पच्चीस जनवरी को हम वोटर्स डे मनाते हैं। फाउंड कब हुआ जो इलेक्शन कमीशन है वो पच्चीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी को। तो सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में दे रखी है। फर्स्ट इलेक्शन चीफ कौन थे, चीफ इलेक्शन कमीशन वो सुकुमार सेन थे। First women chief election commission कौन थी, वो एम एस रमा देवी थी। अभी कौन है, वो राजीव कुमार है। और बाकी दो कमिश्नर कौन है, सुखबीर सिंह संधू और गणेश कुमार। और टेन्योर कितना होता है इनका, छः साल का या पैंसठ ईयर की एज, तो इतना इनका जो है टेन्योर रहता है। अगर पैंसठ साल के हो गए तो फिर रिटायर हो जाते हैं, या फिर छः साल कंप्लीट हो जाए तब भी जो है इन्हें रिटायर कर दिया जाता है। फिर देखिए फिफ्थ है, recently Iran has launched hundreds of drones and missiles against Israel under which operation. तो हाल ही में ईरान ने जो है किस ऑपरेशन के तहत इसराइल के खिलाफ सैकड़ों ड्रोन और मिसाइलें लॉन्च की? तो कौन से ऑपरेशन के तहत किया गया? Operation true promise, operation false friend, operation fake promise या ऑपरेशन टिट फॉर टैट। तो फिफ्थ का राइट आंसर क्या है? फिफ्थ का जो राइट आंसर है वो है ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस। तो ईरान जो है इसने ये ऑपरेशन चलाया ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस, और इसके तहत जो है hundreds of drones and missile जो है लॉन्च की गई इसराइल के खिलाफ। तो फिफ्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अब यहाँ एक्सप्लेनेशन में पूरी स्टोरी दी होगी कि हाँ जो ये ऑपरेशन है क्यों चलाया गया। पहले जो है इसराइल ने स्ट्राइक किया था 1 April को, जिसमें जो है ईरानियन कुछ लोग मरे थे, उसके खिलाफ, उसके विरुद्ध ही जो है ये आपकी जो है ऑपरेशन ये चला रहे हैं, अब वॉर जो है छेड़ रहे हैं इसराइल के खिलाफ। अब कुछ और ऑपरेशंस भी आपको पता होने चाहिए, जैसे ऑपरेशन अजय है, तो इसमें क्या है, to evacuate Indians from Israel. तो इसराइल का भी वॉर वाला चला हुआ था पीछे, तो उसमें जो है इंडियंस को एवैक्यूएट किया जा सके, वहाँ से वापस घर लाया जा सके, तो उसके लिए ऑपरेशन अजय चलाया गया। फिर ऑपरेशन कावेरी चलाया गया to evacuate Indians from Sudan. फिर ऑपरेशन करुणा, ताकि जो म्यांमार में साइक्लोन आया था मूछा, उसमें अफेक्टेड लोगों की हेल्प की जा सके। फिर ऑपरेशन दोस्त चलाया गया इंडिया द्वारा, जिसमें जो है टर्की में जो अर्थक्वेक आया था वहाँ पर हेल्प की जा सके। फिर ऑपरेशन गंगा चलाया था इंडिया ने to bring back Indians from Ukraine. तो यूक्रेन और रशिया का भी वॉर वाला चला हुआ था, तो उसमें जो है इंडियंस को वापस लाया जा सके इंडिया में, ठीक है, यूक्रेन से इंडिया ला सके, तो उसके लिए जो है ऑपरेशन गंगा चलाया गया था इंडिया द्वारा। तो ये सारे ऑपरेशन आपको पता होना चाहिए। अब सिक्स देखिए, the International Monetary Funds executive board selected economist Kristalina Georgieva to serve as managing director for a second five year term. She is from which country. तो आईएमएफ है, मैं आपको बताया जितनी भी International ऑर्गेनाइजेशन होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्वेश्चन आपको देखने को वहाँ से मिल सकता है। तो ये जो क्रिस्टलिना जॉर्जीवा है, इनका जो है टर्म जो है एक्सटेंड कर दिया गया, ठीक है, पाँच साल इन्होंने पूरे करे, अब इन्हें एक सेकेंड टर्म दे दिया गया पाँच साल का, ठीक है। तो ये पूछा जा रहा है ये कहाँ की रहने वाली है, तो ये International मॉनेटरी फंड्स की क्या है, ये वहाँ की मैनेजिंग डायरेक्टर है क्रिस्टिना जॉर्जीवा, इनका जो है टर्म बढ़ा दिया गया। तो पूछा जा रहा है कौन सी कंट्री की रहने वाली है, तो इसका राइट आंसर है बुल्गारिया, ठीक है, बुल्गारिया की जो है ये रहने वाली है। अब आईएमएफ के बारे में आपको सब कुछ पता होना चाहिए, जैसे आईएमएफ कब फाउंड हुआ, 1945 में, हेडक्वार्टर कहाँ है, वॉशिंगटन डीसी में है। मैनेजिंग डायरेक्टर जो अभी आपको बताया क्रिस्टिना जॉर्जीवा, इनका जो है टर्म बढ़ा दिया गया, पाँच साल का टर्म और दे दिया गया। फिर यहाँ पर चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है, फर्स्ट डिप्टी एमडी कौन थी, तो सारी चीज़ें जो है यहाँ पर डिटेल में दी गई है। मेंबर्स कितने हैं, 190 कंट्री। अभी रिसेंट Current Affairs में आपको पड़ा होगा 190 कंट्री कौन बनी, अंडोरा, तो अंडोरा ने भी ज्वाइन किया इसे। तो सारी चीज़ें जो है यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में दी गई। एक एक क्वेश्चन में जो है 10-10 Current Affairs आपके यहाँ कवर हो रहे हैं। तो नीचे हमारे ऐप का लिंक दिया है, उस पर क्लिक करना और Current Affairs का कोर्स लेना। सौ रुपये कोर्स है और लाइफ टाइम जो है आपको Current Affairs दिए जाएंगे। ऐसे नहीं कि इस मंथ के April के डाले, मई के भी डलेंगे, जून के भी डलेंगे, जुलाई के, ऐसे जो है जब तक आपका कोई एग्जाम नहीं निकलता तब तक Current Affairs हम उसमें डालते रहेंगे, ठीक है। मंथली बनते ही जा रहे हैं Current Affairs और बहुत अच्छे Current Affairs जो हैं हम आपके लिए बना रहे हैं, कहीं और जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी कभी भी। सेवन्थ क्वेश्चन देखिए, the president of India Draupadi Murmu conferred India's highest civilian award Bharat Ratna on the former PM Chaudhary Charan Singh, PM PV Narasimha Rao, former deputy PM Lal Krishna Advani, former CM of Bihar Kapoor Karpoori Thakur and famous agricultural scientist M S Swaminathan. Who were the foreigners who were conferred with the Bharat Ratna? तो यहाँ पर देखिए पांच लोगों को जो है भारत रत्न मिला है। क्वेश्चन में सिंपली बोल रहा है कौन से फॉरेनर्स है, ठीक है। तो अब तक कितने फॉरेनर्स को जो है भारत रत्न मिला है? आज तक दो ही फॉरेनर्स को भारत रत्न मिला है। इस बार पांच बंदों को दिया है, मगर ये इंडिया के ही हैं, ठीक है। तो पूरी हिस्ट्री में भारत रत्न की आप देखोगे दो ही फॉरेनर्स को जो है भारत रत्न मिला है। तो उनका नाम पूछा है तो वो कौन है? खान अब्दुल गफ्फर खान, जिन्हें फ्रंटियर गांधी बोलते हैं, और नेल्सन मंडेला, ठीक है। इन दोनों को ही जो है आज तक भारत रत्न मिला है, जो कि फॉरेनर्स हैं। बाकी इंडियंस को जो है आज तक भारत रत्न दिया गया है। तो सेवन्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। तो इस बार पांच जो है जनों को मिल रहा है, आज तक की हिस्ट्री में जो है सबसे ज़्यादा है कि पांच बंदों को एक बारी में दे रहे हैं। ऐसे तीन को देते हैं, कभी दो को, कभी एक को, मगर पांच जो है पहली बार हुआ है। तो यहाँ पर पूरी हिस्ट्री बताई गई है। जो भारत रत्न है वो 1954 में जो है स्टार्ट किया गया देना। अब देखिए खान अब्दुल गफर खान है, इन्हें 1987 में मिला और नेल्सन मंडेला को जो है 1990 में मिला। तो एक्सप्लेनेशन में सारी चीज़ें जो है यहाँ पर बता रखी है। एट देखिए, who has become the first Bangladeshi umpire to join the ICC elite panel of umpires in March 2024। तो पहले बांग्लादेशी अंपायर बने जिन्होंने आईसीसी एलाइट पैनल को जो अंपायर्स का है उसे जो है ज्वाइन किया। तो कौन बने हैं ये? सैम नागोजस्की, अहसान राजा, अद्रियान होल्डस्टॉक या शफरुद्दौला। तो शफरुद्दौला जो है इसका राइट आंसर है। तो शफरुद्दौला जो है ये पहले बांग्लादेशी अंपायर बने जिन्होंने आईसीसी एलाइट अंपायर पैनल को जो है ज्वाइन किया है। तो इनका नाम याद रखना शरफुद्दौला। तो शफरुद्दौला जो है पहले बांग्लादेशी अंपायर बने हैं जिन्होंने आईसीसी एलाइट पैनल को जो है ज्वाइन किया। तो आईसीसी क्या है? International क्रिकेट काउंसिल, ठीक है। तो इसका फॉर्मेशन 1909 में हुई है। सारी चीज़ें जो है यहाँ पर बता रखी है। हेडक्वार्टर दुबई में है, चेयरमैन ग्रेग बार्कले है, मेंबरशिप 108 मेंबर्स है इसमें। नाइन देखिए, in April 2024 Jannik Sinner has won the men's single title of Miami Open tournament in the United States. He is from which country? तो जो मियामी ओपन हुआ इसमें मेंस सिंगल टाइटल है वो किसने जीता? जेनिक सिनर ने जो है जीता। तो पूछा जा रहा है वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं। तो नाइन्थ का राइट आंसर क्या है? इटली। तो इटली के रहने वाले हैं जेनिक सिनर और इन्होंने जो है मियामी ओपन में मेंस सिंगल टाइटल जो है जीता, जो कि आपका यूनाइटेड स्टेट्स में हुआ है। नाइन्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए टेंथ क्वेश्चन देखते हैं। टेंथ क्या है? The Hindustan Aeronautics Limited has delivered how many Dornier 228 planes to the Guyana Defence Force in April 2024? तो यहाँ पर बोला जा रहा है जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है उसने जो है डोर्नियर, जो डोर्नियर आपके 228 प्लेन्स है, ठीक है, नाम है ये 228 प्लेन्स नहीं, नाम है इसका डोर्नियर 228 प्लेन्स। तो ये कितने दिए गयाना डिफेंस फोर्स को? ये दिए दो, ठीक है, टोटल दो प्लेन्स जो है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने दिए हैं गयाना डिफेंस फोर्स को। तो टेंथ का आंसर ऑप्शन ए है यहाँ पर। अब यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में बता रखा है जैसे कैपिटल क्या है गयाना की, वो है जॉर्ज टाउन, करेंसी है गयानीज डॉलर, प्राइम मिनिस्टर है यहाँ पर मार्क फिलिप्स। तो सारी चीज़ें जो है यहाँ पर आपकी बता रखी हैं।
इलेवन देखिए, who has been appointed as the first female prime minister of Democratic Republic of Congo. तो यहाँ कह रहे हैं पहली प्राइम मिनिस्टर बनी है, फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है, कौन बनी है, किसकी, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो है यहाँ की पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है। तो कौन बनी है, डायरेक्टली नाम बताता हूँ, जुदिथ सुमिनवा तुलुका, ठीक है, जुदिथ, जुदिथ से याद रखना कि जुदिथ सुमिनवा तुलुका जो है ये क्या बनी है, पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की। तो इनका नाम याद रखना है आपको, पहली female prime minister Democratic Republic of Congo की कौन बनी है, जुदिथ सुमिनवा तुलुका। अब आपको और भी लेटेस्ट अपॉइंटमेंट्स पता होनी चाहिए, तो मैंने यहाँ पर जो है एक्सप्लेनेशन में दे रखे हैं, जैसे न्यू अपॉइंटमेंट्स, अब प्रेसिडेंट सेनेगल के कौन बने, Bassirou Diomaye Faye, prime minister of Portugal कौन बने, प्रेसिडेंट ऑफ इंडोनेशिया कौन बने, prime minister of Palestine, president of Pakistan देखिए आसिफ अली जरदारी, ये भी आपका Current Affairs का है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पिछले महीने Current Affairs में देखोगे तो शाहबाज शरीफ बने। तो सारे जो है लेटेस्ट यहाँ पर दे रखे हैं। ट्वेल्व देखिए, which company has developed Akashteer air defence security system for Indian army in April 2024। तो ये जो आपका सिस्टम है, एयर डिफेंस सिस्टम है आकाश तीर, ठीक है, Akashteer air defence security system, ये किसने जो है आपका डेवलप किया है, तो किसने किया है, ट्वेल्थ का जो राइट आंसर है वो है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जो है इसने डेवलप किया है Akashteer air defence security system for Indian army. तो ट्वेल्थ का राइट आंसर ऑप्शन डी है। थर्टींथ है वर्ल्ड हेल्थ डे 2024 is celebrated. तो आपको पता है जो वर्ल्ड हेल्थ डे है वो कब मनाते हैं, 7 April को जो है मनाया जाता है। मेन क्या है, थीम, थीम भी पता होनी चाहिए इस साल की जो है थीम क्या है, तो वो एक्सप्लेनेशन में आपको दे रखी है। 7 April को वर्ल्ड हेल्थ डे हम मनाते हैं, थीम क्या है, माई हेल्थ माई राइट, ठीक है, माई हेल्थ माई राइट ये जो है थीम है वर्ल्ड हेल्थ डे की, 7 April को जो है ये मनाया जाता है। ट्वेल्व देखिए, फोर्टीन देखिए, a two day exercise coastal security exercise Sagar Kavach conducted off which island. तो ये आपकी जो है टू डे एक्सरसाइज हुई थी, कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज थी सागर कवच, ये कहाँ पर हुई है, लक्षद्वीप आइलैंड में, अंडमान निकोबार आइलैंड में, या अगत्ती आइलैंड में, या पोर्ट ब्लेयर में। तो इसका राइट आंसर क्या है, लक्षद्वीप, ठीक है, लक्षद्वीप आइलैंड जो है वहां पर हुई है। तो फोर्टीन का राइट आंसर क्या है, फोर्टीन का जो राइट आंसर वो है ऑप्शन ए। तो सागर कवच कहाँ हुआ है, ये लक्षद्वीप में हुए हैं। अब फिफ्टीन देखिए, सॉरी इसमें एक्सप्लेनेशन तो हमने देखी नहीं, अब एक्सप्लेनेशन में देखिए रिसेंट एक्सरसाइजेज सारी आपको रिसेंट की पता होनी चाहिए। जैसे सेकंड एडिशन हुआ India Mozambique Tanzania trilateral exercise, ठीक है, इन तीनों के बीच में हुई है, कंट्रीज के बीच में I M T tri lat 24, ये मोजाम्बिक में हुई है। फिर टाइगर ट्रम्प है, ये इंडिया और यूएसए के बीच में हुई ईस्टर्न सी बोर्ड में। फिर टेंथ एडिशन हुआ किसका, लेमिटिए का। लेमिटिए एक्सरसाइज जो है किसके बीच में होती है, इंडिया एंड सेंचुरीज के बीच में होती है, ये सेंचुरीज में ही हुई। फिर देखिए fifth edition of military exercise Dharma Guardian, ये इंडिया और जापान के बीच में होती है, और ये कहाँ हुई, Mahajan field firing range Rajasthan में। फिर ट्वेल्थ एडिशन हुआ मिलान नोवल एक्सरसाइज, ये विशाखापट्टनम में। तो सारी लेटेस्ट एक्सरसाइजेज भी यहाँ पर आपको दे रखी हैं।
15 देखिए, the famous scientist named Peter Higgs passed away recently at the age of 94, for which research was he awarded the Nobel Prize for physics in 2013। तो 2023 में जो है इन्हें नोबेल प्राइज मिला था फिजिक्स का, किसे? पीटर हिग्स को मिला था। तो पूछा जा रहा है किस चीज़ के लिए, ठीक है, किस चीज़ की डिस्कवरी के लिए, किस चीज़ के आविष्कार के लिए जो है इन्हें ये नोबेल प्राइज मिला था फिजिक्स का 2023 में। तो इसका राइट आंसर है for the discovery of God particle, ठीक है, गॉड पार्टिकल की जो है इन्होंने डिस्कवरी की थी, किसने? पीटर हिग्स ने। अब इन्होंने नाम क्या दिया था? हिग्स बाइसन पार्टिकल, बाकी इसे गॉड्स पार्टिकल भी बोलते हैं। तो इसी के लिए जो है इन्हें फिजिक्स का नोबेल प्राइज मिला था 2023 में। तो ऐसे आपके सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs जो है मैंने कवर कर रखे। आपको क्या करना है, आपको बस नीचे लिंक दे रखा है, वहाँ पर जो है आपको क्लिक करना है और जो है आपको Current Affairs का कोर्स मिल जाएगा, मात्र 100 रुपये का है और लाइफ टाइम कोर्स है। Current Affairs वहाँ अपडेट होते रहेंगे और 350 Current Affairs जो है मंथली आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ और एक एक Current Affairs में 10-10 Current Affairs जो है आपकी कवर हो रहे हैं। फिर भी कोई डाउट रहता है तो seven zero one eight one eight six five six one इस पर मुझे WhatsApp कर देना, आपको जो है मैं आपकी कोई भी क्वेरी होगी उसे वहाँ पर सॉल्व कर दूंगा। बाकी इस वीडियो को इतने रखता हूँ, आपसे अगली क्लास में मिलूंगा, तब तक के लिए शब खैर, थैंक यू।